यो वाली बात बोलनी ज़रूरी थी ताकि आप लोगों का बिल्डप बन जाए और आप थोड़ा इस और रिवीव को सुनने के लिए एक्साइटिड रहो फिराल हम शुरू करते हैं हमारे इस मूवी रिवीव को लेकिन उत्से पहले लेट्स है वन इंट्रो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आर्टिकल 370 मूवी की कहानी के बारे में त्यार देखो जैसे कि इसका नाम है आर्टिकल 370 इंडियन कॉंसिट्यूशन के अंदर जो आर्टिकल 370 था जो कि एक बॉर्डर क्रियेट करता था कश्मीर और इंडिया के बीच में वेल उस बॉर्डर को क्यों इंप्लीमेंट किया गया था क्या क्या प्रॉब्लम आ रही थी उसको हटाने में और उसके रहते रहते क्या कुछ प्रॉब्लम्स क्रियेट हो ली थी और वैल उसको किस तरह से हटाया गया यह सब कुछ हमें इस मूवी के अंदर दिखाया जाएगा वैल अब स्टोरी तो यह तो मैं डरक लिया जाता हूं मेरे परसिल एक्सपीरेंस पे तो यहाँ इस मूवी का ट्रेलर बहुत दमदार था इस मूवी के ट्रेलर को देखते हैं मेरे को लगने लग गया था क्यार मूवी में जान हो सकती है जब मैंने इस मूवी देखनी शुरू करी तो स्टार्टिंग से लेके एंड तक इस मूवी ने में को एंगेज करके रखा और ऐसा एक भी मूवेंट नीता है जहाँ पर मैं पूरो रहा हूं उबासी ले रहा हूं या मेरे मन कर रहा है कि चलो कुछ थोड़ा सा फोन में खोल के चेक कर लिया जाए कुछ रील वगरा देख ली जाए नहीं पूरी बहुत मस्त मूवी थी हर एक करेक्टर ने अपना बहुत के अच्छे तरीके से रोल प्ले किया है और देखा जाए ना तो जिसनी complicated ये problem थी real life के अंदर उतनी ही simplistic way के अंदर इन्होंने समझाने की कोशिश करी है देखो हर इंसान जो है ना वो नहीं समझ सकता lucky language lucky language में बहुत बार ऐसे शब्दी उस होते है या ऐसी language उस करते है जो कि एक common person जो है अगर पढ़ने जाएगा तो पहली बार में तो बिल्कुल समझ नहीं आएगा ऐसी complex language और complex problem को इस movie ने बहुत simplistic way के अंदर समझाया है तो ये चीज मेरे को इस movie की बहुत बढ़िया लगी इसके अलावा अगर हम बात करे ना तो ना ही grand level पर कुछ किया गया है ना ही ऐसा दिखाया गया है कि भाई कोई ए तरीके से एक audience बनके सारी चीज देख रही होती है obviously वह एक soldier है तो soldier का रोल भी प्ले कर रही है पर उनको जिस तरहीके से चीजे समझाई जा रही है उसी तरीके से चीजे हमें भी समझ में आ रही है एंड में जाके थोड़ा सा ये चीज हट जाती है लेकिन शुरवाद से ल लगोर्त नहीं है borrano नहींद कोई बिन बात की बाते नहीं कर रहा खोई दोदर के डायलों निमारी जो भी परसंड जिसली राउड को फिंस ट्रीक ही कर रहा और एक-दम टाइलों का फिर यू सार अठे अब्र अगन कि आए या आप बस इसलिए देखना चाहरे हूँ कियार उरी बहुत बढ़िया बनाई थी मेकर्स ने तो क्या पता इस मूवी को भी बनाया हो तब भी देख सकते हूँ ये मूवी तब भी बहुत बढ़िया है और अगर आप उन लोगों में से हो जो कि आर्टिकल 370 के एकदम हम सपोर्ट में थे कि भाई वो हटरा नहीं चीए या फिर ऐसा कुछ तो मैं कोई political opinion नहीं दूँगा ये आप समझी जाओ कियार अगर इस मूवी के अंदर उसको हटाना दिखाया जा रहा है तो किस तरह से चीज़र शो करियोंगी और अगर आप उसके support में थे तो आपको बिल्कुल देखके अच्छा ने लगेगा और आपके लिए movie भी खराब हो जाएगी पर I don't think so कि ऐसा किसी के साथ होना चीए लेकिन still हम एक chance ले लेते हैं तो यह था मेरा review एक बार तो आप इस movie को चेक आउट जरूर करना आपको बहुत बढ़िया लगेगी यह movie इस weekend के उपर article 370 और crack के बीच में मैं हमेशा चूज करूँगा article 370 को और crack को चूज करने वाली audience समझ जाओ फिर कैसी हो सकती है खैर हम हमारे इस review को खतम करते हैं यही पर मिलेंगे आपसे बहुत जल अगले किसी movie ए वेब से review के अंदर और वैल आप में को comment करके बताना कि क्या आपने article 370 movie देखिए और अगर देखिए तो आपको कैसे लेगी तब तक के लिए good night sweet dream take care and ta-ta